Hi everyone, welcome to Examiq. Examiq किस वीडियो में देखते हैं JSSC previous year सवाल। तो JSSC previous year सवाल के अंतर्गत आज देखेंगे Jharkhand daroga SET-25 में Jharkhand GK से पूछे गए सवाल जो JSSC के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को आप एक प्रैक्टिस सेट के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको पता चलेगा कि JSSC में किस टाइप के सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं SET-25 झारखंड। 25वां सेट Jharkhand GK से पहला सवाल है, झारखंड के कुल भौगोलिक क्षेत्र में कितना प्रतिशत जंगल के अंतर्गत आता है? तो जंगल के अंतर्गत झारखंड के कुल भौगोलिक क्षेत्र में के अंतर्गत कितना आता है? 9.10% जो JSSC ने सही माना था और आपको 3 नंबर मिला था। अगला सवाल देख लेते हैं। दूसरा सवाल, 2011 जनगणना के अनुसार झारखंड की जनसंख्या घनत्व कितना है? तो 2011 जनगणना के अनुसार झारखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है? 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। आपको बताना है झारखंड का झारखंड का लिंगानुपात कितना है। आपको चार ऑप्शन दे रहे हैं, 946, 947, 948, 949। तो झारखंड का लिंगानुपात कितना है आपको बताना है। अगर पूछा जाए झारखंड का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन है, तो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला धनबाद है। और पूछे सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? सिमडेगा। तीसरा सवाल देखते हैं, झारखंड के किस जिले में, किस जिले से खूंटी जिले का निर्माण किया गया? तो खूंटी जिले का निर्माण झारखंड के किस जिले से किया गया? बोकारो, जमशेदपुर, सिंहभूम, रांची जिला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा खूंटी जिले का निर्माण रांची जिले से किया गया। अगर बात किया जाए खूंटी जिले का निर्माण किस वर्ष हुआ है, तो खूंटी जिले का निर्माण 2007 में हुआ है। और 2007 में झारखंड के अन्य एक अन्य जिला बना है, इसका नाम क्या है? रामगढ़। और रामगढ़ का निर्माण किस जिले से हुआ है? हजारीबाग जिले को अलग करके रामगढ़ जिले का निर्माण किया गया है 2007 में। इसी प्रकार 2007 में रांची जिले से अलग होके खूंटी जिले का निर्माण हुआ है। अगर बात करें बोकारो जिले से, तो बोकारो जिले निर्माण से कुछ सवाल पूछे जाते हैं। पहला सवाल क्या बनता है, बोकारो जिले की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो बोकारो जिले की स्थापना 1991 में हुई है। और आपको बताते आ रहे हैं 1991 में झारखंड में 3 जिले का गठन हुआ है। कौन कौन? एक बोकारो है और दूसरा कौन है? गढ़वा है, एक है चतरा। तो 1991 में झारखंड के 3 जिले का गठन हुआ है। और बोकारो जिले का गठन झारखंड के 2 जिले के प्रखंडों को मिलाकर किया गया है। तो धनबाद के 2 प्रखंड को लिया गया था और गिरिडीह के 4 प्रखंड को लिया गया था। उसके बाद 1991 में बोकारो एक नया जिला बना था। इसके बाद जमशेदपुर, जमशेदपुर किस जिले के अंतर्गत आता है? पूर्वी सिंहभूम जिले में। और पूर्वी सिंहभूम जिले का स्थापना कब हुई है? 1990 में। और सिंहभूम जो है दोनों को संयुक्त रूप से सिंहभूम ही बोला जाता है। अगला है, झारखंड के लातेहार जिले में निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या है? तो झारखंड के लातेहार जिले में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? बेतला राष्ट्रीय उद्यान, मनिका राष्ट्रीय उद्यान, चंदवा राष्ट्रीय उद्यान, गरु नेशनल पार्क। तो लातेहार में जो है बेतला राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा? बेतला राष्ट्रीय उद्यान। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो है पहला राष्ट्रीय उद्यान है जहां पे 1932 में बाघों की गणना हुई है। तो बाघों की गणना कब हुई? 1932 में। कहाँ पे? बेतला राष्ट्रीय उद्यान में। झारखंड के जिले में है, लातेहार जिले में। और लातेहार जिले जिला किस वर्ष एक नया जिला बना है? तो लातेहार जो है 2001 में एक नया जिला बना है। यह भी महत्वपूर्ण सवाल बनता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से एक भारतीय महिला मुक्केबाज जिसने 2004 में नॉर्वे में विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था, कौन है? दीपिका कुमारी। तो दीपिका कुमारी को पहले ही एलिमिनेट कर दीजिए। यहाँ तो ये महिला मुक्केबाज की बात कर रहे हैं, दीपिका कुमारी का संबंध किससे है? तीरंदाज, तीरंदाजी से संबंधित है। प्रेमलता अग्रवाल, प्रेमलता अग्रवाल को भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं। एक, एक क्या है? प्रेमलता अग्रवाल जो है एक पर्वतारोही है। और संबंध कहाँ से है इसका? जमशेदपुर से। इसके बाद है एक अरुणा मिश्र और नीमा मिश्र, इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। तो अरुणा मिश्र इसका सही आंसर हो जाएगा, अरुणा मिश्र मुख्य, जिन्होंने 2004 में नॉर्वे में विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीते था। तो तीसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। छठा सवाल देखते हैं, सरा सरायकेला छऊ निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़ा हुआ है? किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो छऊ नृत्य है। सरायकेला छऊ जो है एक छऊ नृत्य का प्रकार है, तो सही आंसर हो जाएगा छऊ नृत्य, पहला ऑप्शन। सातवां सवाल, झारखंड में बिरसायत एगो संप्रदाय है, बिरसायत, बिरसायत संप्रदाय किसके द्वारा शुरू किया गया था? जतरा भगत, बिरसा मुंडा, तिलका मांझी, सिद्धो कान्हू। तो बिरसायत संप्रदाय की शुरुआत इससे इसको आप तोड़ेंगे तो आपको मिल जाएगा बिरसा मुंडा। तो सही आंसर हो गया बिरसा मुंडा के द्वारा बिरसायत संप्रदाय की स्थापना की गई, गई थी। बिरसा मुंडा इसका सही आंसर हो जाएगा। और बिरसा मुंडा ने स्वयं को सिंहबोंगा का दूत का घोषित किया गया था। तो सिंहबोंगा का दूत जो है अठारह सौ पंचानवे में स्वयं को सिंहबोंगा का दूत घोषित किया था। और जात्रा भगत या तो जात्रा उरांव ने कौन सा आंदोलन चलाया था? 1914 में जो है तान, टाना भगत आंदोलन चलाया था। और बिरसा मुंडा द्वारा चलाए गए आंदोलन का नाम क्या है? बिरसा आंदोलन या तो बिरसा उलगुलान। आठवां सवाल देखते हैं, पुरस्कार की श्रेणी में अस्थायी खनिज विकास विभाग किसमें आता है? तो अस्थायी खनिज विकास विभाग जो है किसमें आता है? राष्ट्रीय भू पुरस्कार, तो national geo science science award के अंतर्गत आता है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा। नौवां सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी योजना झारखंड सरकार द्वारा शुरू किए गए खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? बिरसा मुंडा सर्वभोजन योजना, मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना, मुख्यमंत्री कैंटीन योजना, अंत्योदय अन्न योजना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा सर्वभोजन योजना जो है झारखंड सरकार में नहीं चल रहा है। ये ऐसी, इसके अलावा खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम से संबंधित योजना कौन है? मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना, मुख्यमंत्री कैंटीन योजना, अंत्योदय अन्न योजना। अगला सवाल आप देखते हैं, दसवां क्या है? एक पूरा नाम पूछा है, क्या है? P C A R B D, इसका पूरा नाम क्या है? Primary, primary cooperative agriculture and rural development bank, P C A R D B, इसका पूरा नाम है primary cooperative agriculture and rural development bank. पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ग्यारहवां सवाल देखते हैं, चावल दिवस के उत्सव के लिए झारखंड सरकार द्वारा महीने के निम्नलिखित दिनों में से किसका चयन किया गया था? आउटडेटेड हो चुका था, लेकिन महीने की पंद्रहवें तारीख को, महीने की पंद्रहवें तारीख को। अगर केरोसिन दिवस में महीने के लिए कब चुना गया था? तो पच्चीस, महीने की पच्चीसवें तारीख को, महीने की पच्चीसवें तारीख को चुना गया था केरोसिन के लिए। लेकिन दोनों सवाल आउटडेटेड लगभग हो चुका है। बारहवां सवाल देखते हैं, निम्नलिखित कस्बों में कौन सा पलामू जिले का मुख्यालय है? तो पलामू जिले का मुख्यालय क्या है? डाल्टनगंज है। तो क्या हो जाएगा? डाल्टनगंज। तो सही आंसर हो जाएगा तीसरा। तेरहवां सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य में राज्य राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? या नया आर्थिक सर्वे आएगा तब आपको बताएंगे इसका, लेकिन अड़सठ अस्सी उस समय था, लेकिन अभी कुछ चेंज हो चुका है, लेकिन नया आर्थिक सर्वे में करंट आंकड़ा आपको मिलेगा। अगला है, वर्ष 2015-16 में देश के ये आउटडेटेड हो गया, इसको छोड़िए। 2011 की जनगणना अनुसार झारखंड की महिलाओं में साक्षरता दर क्या है? तो झारखंड की महिलाओं में साक्षरता दर क्या है? 55.42%। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलहवां है, झारखंड के अनुसूचित जाति के कितने प्रतिशत परिवारों का कोई बैंक खाता नहीं है? ये पुराना आंकड़ा था, लेकिन JSSC ने क्या माना था? इक्यावन परसेंट को सही माना था, तो सही आंसर हो जाएगा इक्यावन परसेंट। अगला है, झारखंड की कला और लोक संगीत में, तो झारखंड की कला और लोक संगीत में किसकी सुंदरता परिलक्षित होती है? किसकी? प्रकृति की। तो झारखंड की कला और लोक संगीत में प्रकृति की सुंदरता परिलक्षित होती है, नेचर, इस पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारहवां सवाल देखते हैं, निम्नलिखित लोकगीत में कौन सा झारखंड में विवाह के दौरान गाया जाता है? डमकच, छऊ, कर्मा, चौहार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डमकच। तो डमकच का गायन जो है विवाह के अवसर पर किया जाता है और झारखंड का एक लोकगीत है। और कर्मा का गायन जो है कार-, कर्मा फेस्टिवल के दौरान किया जाता है।
उन्नीसवां सवाल देखते हैं, झारखंड के गढ़वा जिले में निम्नलिखित में से कौन से मेले का आयोजन किया जाता है? गढ़वा जिले में कौन सा मेला लगता है? विशु मेला। विशु मेला कहाँ लगता है? गढ़वा में। और नरसिंह मेला कहाँ पे लगता है? हजारीबाग में। और हिजला मेला जो है कहाँ पे लगता है? दुमका में। अगर पूछे किस नदी के किनारे? मयूराक्षी नदी के किनारे हिजला मेला लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गढ़वा का पूछा था तो पहला ऑप्शन विशु। अगला है, छोटा नागपुर क्षेत्र के प्रथम क्रांतिकारी कौन थे जो अंग्रेजों के से संघर्ष करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे? कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बुद्धू भगत। छोटा नागपुर क्षेत्र से पूछा है तो बुद्धू भगत हो जाएगा। नहीं तो अगर पूछा, अगर वैसे बुद्धू भगत सो अठारह सौ कोल विद्रोह से संबंधित थे, अठारह सौ इकतीस तैंतीस से संबंधित थे, लेकिन तिलका मांझी तो सत्रह सौ पचासी में ही हो गया, तो संथाल परगना से रिलेटेड थे। ये ध्यान देने वाली बात है। लेकिन यहाँ छोटा नागपुर क्षेत्र से पूछा है तो इसका पहला ऑप्शन हो जाएगा बुद्धू भगत। और ताना भगत ने कौन सा आंदोलन चलाया था? उन्नीस सौ चौदह में जतरा ताना आंदोलन। ताना भगत नहीं, जतरा भगत ने ताना आंदोलन चलाया था। अगला है, चाणक्य ने अपनी प्रसिद्ध रचना अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया है? चाणक्य जो है उन्होंने एक पुस्तक लिखी अर्थशास्त्र, इनमें झारखंड के लिए किस नाम का प्रयोग किया है? कुकुट देश, झाड़ देश, संथाल राष्ट्र, किकट देश। तो इसका सही आंसर है कुकुट देश। तो चाणक्य ने झारखंड के लिए कुकुट देश का प्रयोग किया है। ये भी महत्वपूर्ण सवाल है आपके लिए। और अर्थशास्त्र जो है इकोनॉमिक की पुस्तक नहीं है, किसकी पुस्तक है? अर्थशास्त्र जो है बेसिकली राजनीति पर आधारित पुस्तक है। तो राजनीति पर आधारित पुस्तक है इकोनो अर्थशास्त्र चाणक्य द्वारा लिखित, ये ध्यान देने वाली बात है। बाईसवां सवाल है, झारखंड अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र रांची की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। तो जे एस ए सी इसका पूरा नाम क्या है? झारखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर। तो जे एस ए सी इसका पूरा नाम होता है जो पूछ सकता है। तो जे एस ए सी इसका पूरा नाम क्या है? झारखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर। इसकी स्थापना कहाँ पे की गई है? रांची में। कब की गई है? 2003 में की गई है। तो सही आंसर हो जाएगा 2003, पहला ऑप्शन। तेईसवां सवाल देखते हैं, अक्षय ऊर्जा के निम्न में से किस स्रोत से झारखंड अधिकतम ऊर्जा उत्पन्न करती है? तो किससे सबसे अधिक ऊर्जा झारखंड में मिलती है? अक्षय ऊर्जा से पूछा है, लेकिन ऊर्जा के स्रोत ऊर्जा से पूछा जाता है तो कोयला होता है, लेकिन सब कोयला से सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है झारखंड में। लेकिन अक्षय ऊर्जा में पूछा गया है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा। तो झारखंड में पवन ऊर्जा और ज्वारीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है। अब भूतापीय ऊर्जा जो न्यूक्लियर एनर्जी, जो थर्मल एनर्जी, वैसा भी स्रोत झारखंड में लावाता वाला नहीं है, तो सौर ऊर्जा होगा, पहला ऑप्शन सही होगा। यहाँ देख के कंफ्यूज ना कीजिएगा, हमको कोयला ऊर्जा और जल ऊर्जा मिल ही नहीं रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सौर ऊर्जा। चौबीसवां है, निम्न निम्न राष्ट्र राजमार्ग में कौन सा राजमार्ग झारखंड से नहीं गुजरता है? तो कौन सा नेशनल हाईवे है जो झारखंड से नहीं गुजरता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एनएच नेशनल हाईवे आठ जो है झारखंड से होकर नहीं गुजरता, पहला ऑप्शन। और एनएच टू जो है झारखंड एनएच टू को जीटी रोड के भी नाम से जाना जाता है, ग्रैंड ट्रंक रोड, ये भी महत्वपूर्ण सवाल बनता है। छब्बीसवां सवाल देख, पच्चीसवां देखते हैं, झारखंड में से किस प्रकार की मिट्टी का स्थानीय नाम गोरिस है? तो झारखंड में कौन सी स्थानीय मिट्टी है जिसका स्थानीय नाम गोरिस है? दोमट बलुआ मिट्टी, चिकनी मिट्टी, दोमट मिट्टी, काली मिट्टी। तो इसका सही आंसर है दोमट बलुआ मिट्टी का झारखंड क्षेत्र में स्थानीय नाम गोरिस है। तो सही आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन। छब्बीसवां सवाल आप देखते हैं, किसी राज्य के राज्यपाल की अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम आयु, न्यूनतम आयु कितनी है? अगर किसी को राज्यपाल किसी राज्य में बनना है इसके लिए मिनिमम एज कितनी होना चाहिए? पैंतीस साल, अट्ठाईस साल, बत्तीस साल, चालीस साल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पैंतीस साल। अगर और पूछे किसी को एमपी या एमएलए बनना है इसके लिए न्यूनतम एज कितनी होनी चाहिए? पच्चीस साल। अगर पूछे राज्यसभा का संसद बनना है इसके लिए तीस साल चाहिए। और राष्ट्रपति के लिए कितना चाहिए? तो राष्ट्रपति के लिए जो है पैंतीस साल चाहिए, राज्यपाल के लिए पैंतीस साल चाहिए। और पूछे मुख्यमंत्री के लिए कितना चाहिए? पच्चीस साल चाहिए। अगला है क्या है, औद्योगिक दृष्टिकोण से कौन सा जिला झारखंड की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है? तो झारखंड की आर्थिक राजधानी कौन से जिले को कहा जाता है? पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, रांची, पश्चिमी सिंहभूम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्वी सिंहभूम। तो पूर्वी सिंहभूम जिले को झारखंड की आर्थिक राजधानी कहा जा सकता है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और पूर्वी सिंहभूम की स्थापना किस वर्ष हुई है? उन्नीस सौ नब्बे में। पश्चिमी सिंहभूम की भी स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में हुई है। बोकारो की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। रांची की स्थापना कब हुई है? रांची की स्थापना अठारह सौ निन्यानवे में हुई है। तो इतने सवाल माइंड में इससे रखिएगा। अगला सवाल आप देखते हैं, मुंडा जनजाति अपनी भाषा मुंडारी को क्या कहते हैं? तो मुंडा जनजाति अपनी भाषा मुंडारी को क्या कहते हैं? हडो जगर। तो सही आंसर पहला हो जाएगा, हडो जगर कहते हैं। उनतीसवां सवाल, हर संथाल गांव में पंचायत होती है जिसके प्रधान को क्या कहा जाता है? तो हर संथाल गांव में एक पंचायत होती है जिसके प्रधान को मांझी कहा जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा मांझी। अगला देखते हैं, बोकारो जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो बोकारो जिले का स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। किस जिले को अलग करके बनाया गया है? धनबाद जिले से दो प्रखंड लिया गया था, कौन? एक चास है और एक चंदन कियारी। और गिरिडीह जिले से छह प्रखंड को लिया गया था। और बोकारो जिले में निर्माण के वक्त कितने जिले थे जी? कितने प्रखंड? आठ प्रखंड। तो बोकारो जिले का क्षेत्रफल पूछा है तो इसका क्षेत्रफल जो होएगा दो हजार आठ सौ तिरासी किलोमीटर। कौन सा हो जाएगा? पहला ऑप्शन। तो ये थे JSSC SI SET-25 में Jharkhand GK से पूछे गए सवाल जो जेएसएससी के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण।